ये काम इसलिए हुआ, क्योंकि मोदी है तो मुम्किन है नमस्कार महुदे बांजली मोहित्रा पूरे चुनाव भर चौकिदार चोर है का शोर मचाकर मोदी सरकार के खिलाफ अभियान चलाने वाली कॉंग्रिस के सुर अब बदलने लगे चुनावी नतीजों के करीब तीन महीने बाद ही सही कॉंग्रिस के दिगज नेता भी मानने लगे है कि मोधी सरकार ने अपने पहले कारेकाल में वाकई कई ऐसी योजनाय चलाई हैं जिसने गाउं गरीबों की जिन्दगी में बदलाव लाने में बड़ी भूमिकाने भाई यहां तक की 2019 में 2014 से प्रचंड जीत हासिल करने की वजब ही मोधी सरकार की यहीं योजनाय हैं मोधी सरकार ने वैसे तो कई आतिहासिक योजनाय चलाई लेकिन जसी योजना की कॉंग्रस के दो दिगजनेता जैराम रमेश और अभिशेक मनुस सिंग्वी ने तारीफ की है वो है उज्वला योजना कॉंग्रसी दिगजों ने की उज्वला की तारीफ मोधी सरकार की सत्ता में वापसी की सबसे बड़ी वज़ा कॉंग्रस के दो दिगजनेता जैराम रमेश और अभिशेक मनुस सिंग्वी उज्वला योजना को मानते हैं उन्हें लगता है कि इस योजना ने लोगों को मोधी सरकार से जोड़ने का काम किया है मनमोहन सरकार में मंत्री रहे जैराम रमेश ने कहा ये वक्त है कि मोधी के काम और 2014 से 2019 के बीच उन्होंने जो किया उसके महत्व को समझे जिसके कारण वो सत्ता में लोटे शासन का मॉडल पूरी तरह नकारात्मक गाथा नहीं है साल 2019 में राजनीतिक विमर्ष में हम सभी ने उनकी एक या दो योजनाओं का मजा कुड़ाया लेकिन सभी चुनावी अध्यानों में ये सामने आया कि उजवला योजना अकेली ऐसी योजना रही जो उन्हें करोणों महिलाओं से जोड़ पाई इसने उन्हें ऐसा राजनीतिक खिंचाव दिया जो उनके पास 2014 में नहीं था जैराम रमेश के बाद कॉंग्रिस के राष्ट्रे प्रवक्ता अभिशेक मनू सिंग्वी ने भी ट्वीट कर कहा की मैंने हमेशा कहा है कि मोदी को खलनायक की तरह पेश करना गलत है सिर्फ इसील यह नहीं कि वो देश के प्रधान मंत्री हैं बलकि ऐसा करके एक तरह से विपक्ष उनकी मदद करता है काम हमेशा अच्छा बुरा या मामूली होता है काम का मुल्यांकन व्यक्ति नहीं बलकि मुद्दों के आधार पर होना चाहिए जैसे उज्वला योजना कुछ अच्छे कामों में एक है मोदी सरकार ने उज्वला योजना से गरीब परिवारों के घरों तक गैस सिलेंडर पहुचा कर उन्हें चूले के धुए से मुक्तिद लाई मोधी सरकार ने गाओं गरीबों के बारे में सोचा तो देश की जनता ने भी मोधी के बारे में सोचा और उन्हें दोबारा जिता कर सत्ता सौब दी उज्वला योजना से कितनों को हुआ फायदा? एक दोर था जब दिल्ली से योजनाय तो कई निकलती थी लेकिन उसका फायदा देश की जनता तक नहीं पहुँच पाता था कभी खुद पूर पीम राजीव गांधी ने भी कहा था कि दिल्ली से एक रुपया निकलता है लेकिन जनता तक सिर्फ पंद्रा पैसा पहुचता है मोधी सरकार ने सत्ता में आते ही ये ट्रेंड बदला और सीधे लाभारतियों के खाते में योजना का पैसा पहुचाने की व्यवस्था की जिससे सरकारी योजनाय लोगों तक पहुचने लगी यही नहीं मोदी सरकार की महत्वकांग्शी उज्वला यूजना भी गाउ गरीब के हर तबके तबके तक पहुँच रही है उज्वला की सरकारी वेबसाइट के मताबिक 22 अगस तक देश भर के 715 जिलों में 7 करोड 88 लाग 31,400 लोगों के घरों तक LPG के कनेक्शन पहुँच चुके हैं सबसे जादा लाभारती यूपी में है जहां लोगसभा की 80 सीटे आती हैं इस राज में मोदी सरकार ने 1,44,67,775 लोगों के घरों में गैस पहुचाई तो वहीं 48 सीटों वाले महराश्ट में मोदी सरकार ने 43,44,677 लोगों के घरों में गैस पहुचाई 40 लोग सभा सीटों वाले बिहार में मोधी सरकार की ओर से 84,50,657 लोगों को गैस कनेक्शन दिया गया 42 लोग सभा सीटों वाले ममता के पश्चिम बंगाल में मोधी सरकार ने 87,51,47 लोगों के घरों में उज्वला के तहट गैस सिलेंडर पहुचाने का काम किया खुद पार्टी अध्या शमिच शाह ने भी माना था कि मोधी सरकार ने पहले कारेकाल में 133 योजनाय लॉंच की जिसका लाब देश के 50 करोड लोगों तक पहुचा है वाकई उज्वला की तरह मोधी सरकार की बाकी ओजनाय भी धरातल पर उत्री हैं जिसने मोधी की जीत में बड़ी भूमी काने भाई हाँ अनंतनाग अर्जुमाना जी आप तो रमजान का महिना चल रहा है तो बहुत सुबे तीन बजे उटकर के खाना पकाना पड़ता होगा और लक्री का चुला गया और गैस का चुला आया तो पहले में बहुत बड़ा फरक आया होगा की गован में में आया कि गद्वत के जाते तो बच्चे आ की द में बहुत जादा परकारा हुए पिए तीनyu कोई बच्चेा विमार पड़ता था उसको एंपिटल ले जाते थे उसमें सारा दिन चला जाता था जिस हम एक दिन का मतब एक टाम का खाना भी पकानी पाते थे अब जब के उच्वाला गैस हमारे घर में आई है इसे हमें बहुत सोह लाते होगे रमजान के महीने में तो बहुत ही ज्यादा अब हम सुबा ही उठके पांदरा मिनट आदा गंटा पहले ही खाना पका सकते हैं और सहर मेरे दोध भी मुस्लिम बच्चे ही थे सब जब मैं बच्षोटा था और मैं देखता था कि रमजान महिने में उनके घर में बड़ी तकलीफ होती तो मेरे दोध भी ऐसा ही थे गरीब परिवार के थे कोई बड़े मेरे दोध वो नहीं थे तो उनको घर में सुबे तीन बज जैसे वो खाने की त्यारी करते हैं तागी रोजा शुरू होने से पहले सारा काम हो जाता है मैं मानता हूँ अब गैस सिलिंडर आने के कारान यह जो माताओ भेहनों को ऐसे अवसर पर जो तकलीफ होती है बहुत कठीनाईयों से मुक्ति लिए आपके यहां तो मौसम का भी म रहता है लकड़ी गिली ही रहती है आपके यहां तो वो तो और दिक्ट चरती होगी तो पूरा दिन रोजा रखते थे और ओपर से लगडियां भी शाम को ही डूनी पढ़ती थी लगडियां लाके रखनी पढ़ती थी फिर सुभा भी एक बजे से ही क्योंके सारी का टाइम तो कभी तीन बजे भी होता है फिर हमें एक बजे से ही दो बजे से ही खाना पकाना पढ़ता था तो अभी सुभीदा हो गया आदे पौने गंडे पहले करते हो जाता है बिल्कुल सर वो तो बच्चे सो भी सोते भी थे तो उनको भी दुआ लगता था खासी से वो भी रिवारे बच्चों को सबस्वा यहां से खाना पकाना सर अच्छा बच्चीयां बच्च्यों को पनने में सुवीदा हो गई है इप है जी सर वो जोटी है मगर होगी सुभी मतलब खासी वासे से बच च्बाच के तो उससे कफी खुशालीगर में आई हम काफी वक्त दे प देखिए कश्मीर में जो हमारी माताई बहने है भगवान ने उनको बहुत बड़ी एक कौशल दिया है उनकी उंगलियों में इसी ताकत है ऐसी अध्भूत चीजे बनाती है अब मैं मानता हूँ यह गयर सिलिंडर के कारण माताउं बहनों को लकडी के चूले में जो अपने हाथ जलाने पड़ते थे अब उनकी उंगलियों का उप्योग अच्छी अच्छी चीजे बना करके बहुत बड़ा मार्केट खड़ा करने की ताकत है कश्मीर की हर मा बहन को बेटी को यह हस्तकला का अध्भूत काम आता है तो उसमें कोई बड़ोती हुई है जाधा आपको तो पता ही है रमजान के महिने में हमें काफी चीजे तैयार करनी पड़ती हैं तो उसमें हमें बहुत ज़्यादा सुहलते मिलें एक नम सरॉल हो गया सबके लिए शगरिया सब्सक्राइब अच्छा लगा आप समय में आशिरवाद देजी ए हाँ की सरकार ही ह नहीं आपके आशिरवात बने रहे हम सम मिल करगे गरीब का भुला करे. गरीब का भला करें रम्जान का महीन चाड़ रहा है सुबह हम नमाज पढ़ते हैं कुरान पढ़ते हैं कुरान में हम आपको दूआ देंगे कि अगली हर साल आपकी ही सरकार आजाएगी मैं आपका भावारी हूँ लेकिन मुझे आपने आशिरवात दिया मुझे बहुत अच्छा लगा लेकिन हम सब का काम है हुआ करीब को डौ टाइम अच्छा घाना मिले, गरीब के बच्चों को अच्छी पढ़ाई मिले, गरीब के जो नौजवान है, उनको कामकाच का अउसर मिले, और हमारे जो बुजूर्ग है, उनको दवाई में कोई तकलीफ नव, आपको मालूम होगा, और मैं चाहूंगा आप भी और बहनों को बताईए, सरकार एक ज पाड़े तीन हजार जन आउसरदी केंद्रे है, कुछ लोग है जो पर्मेनेट बिमार होते हैं, जैसे डाइबिटिक पेसंट है, या बलर प्रिशर का पेसंट है, उसको तो रोज दवाईया लेनी पड़ती है, जिसका सो रुपिय दवाई का बिल होता था, जन आउसरदी क केंद्रे में ऐसी ही उत्तम दवाई मिलती है, और बीस पचीस रुपे में मिल जाती है, इतना बड़ा फाइदा होता है, तो आपके अगल बगल में कोई भी बिमार रहते हैं, तो उनको जुरू बताइए, कि सरकार ने जन उसे दिक केंद्रे खोले हैं, दवाई वहीं से ल कीजिए, और मैं मानता हूँ कि आप इतने जागुरू हैं, इतने आपको सारे चीजों का पता हैं, और आप गरीब का भला चाहते हैं, तो मेरे लिए खुशी के बाद है, तो मैं आपका बहुत-बहुत आभारी हूँ, आपने आशिरवाद दिये, आगे भी आप ऐसी कुछ सुहिलते हम गरीबों के लिए लाएंगे, जरूर, आप बताते रही हम करते रहेंगे, सर्दाने बातार जिसार,